हेलो बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज आप भारत की खोज का पाठ छः अंतिम दौर एक के आगे का अंश पढ़ने जा रहे हैं। हम लोग पहले पिछली कक्षा में पढ़े हुए अंश की पुनरावृत्ति कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने ये जाना कि भारत राजनीतिक और आर्थिक दृष्टि से पहली बार एक अन्य देश का कुचल्ला बन गया, यानी कि उनके इशारे पर चलने लगा। अंग्रेजी सामा, अंग्रेजी जो साम्राज्य की स्थापना हुई, उससे भारत के लिए एक नई घटना थी। वह जो है भारत के लिए एक नई घटना थी। नया पूंजीवाद सारे विश्व में जो बाज़ार तैयार कर रहा था, उससे हर हालत में भारत में आर्थिक के आर्थिक आर्थिक ढांचे का पर प्रभाव पड़ा। भारत अब अंग्रेज़ी आर्थिक ढांचे का गुलाम बनकर रह गया और किसान भी उनके गुलाम बनकर रह गए। इस तरह अंग्रेज़ों ने ऐसे घरों को, ऐसे वर्ग को जन्म दिया जिसका, जिनके स्वार्थ अंग्रेज़ों के स्वार्थ से ही मिलते जुलते थे। यह वर्ग राजा, जमींदार, सरकार के विभिन्न विभागों के पटवारी, गाँव के प्रधान एवं उच्च अधिकारी थे। वे वर्ग जो है, वे आम जनता को लूटते थे, चूसते थे और अंग्रेज़ों की ही तरह उनके खून चूसते थे। अंग्रेज़ों के प्रत्येक ज़िले, अंग्रेज़ों ने प्रत्येक ज़िले में कलेक्टर रख दिए थे और वे अंग्रेज़, आम जनता से मुँह मांगे टैक्स वसूल करते थे। उनका काम था कि लोगों से टैक्स लेकर अंग्रेज़ों के ख़जाने भरना। यहाँ तक कि भारतीयों को उनके विभिन्न तरह के खर्च भी संभालने पड़ते थे। यहाँ भारत की आम जनता को ब्रिटेन के अनेक खर्च उठाने पड़ते थे। उनके सेना के लिए जो खर्च जाता था, जिसका नाम था कैपिटेशन चार्ज, वह भी भारत को ही देना पड़ता था। उसके पश्चात भारत में ब्रिटिश शासन के अंतर्विधो जो अंतर विरोध हुए, उसमें ये हुआ कि भारत में कुछ समाज सुधारक पैदा हुए, जो कि कुछ हद तक अंग्रेज़ी जो शिक्षा या संस्कृति थी रीति रिवाज थे, उसके प्रशंसक हो गए। और उनमें से एक थे राजा राम मोहन राय। फिर उसके बाद उन्होंने बंगाल में अंग्रेज़ी शिक्षा और समाचार पत्र की शुरुआत की। उन्होंने शिक्षा के माध्यम से उन्होंने लो, लोगों को आगे बढ़ाने की, उनको जागृत करने की चेष्टा की। उन्होंने महिलाओं के वो स्थिति में, दशा में सुधार करने का बहुत प्रयास किया। साथ साथ महिलाओं की, स्त्रियों की शिक्षा पर भी ज़ोर दिया और उनकी जो सोच थी, भारत में पूर्ण जागरण के बिना परिवर्तन लाना असंभव है। उनका मानना था कि भारत में यदि जागरण करना है तो उनके लिए शिक्षा आवश्यक है। बहुत से लोगों ने उनका समर्थन किया, जिसमें रविन्द्रनाथ टैगोर का परिवार था। वे दिल्ली सम्राट की ओर से इंग्लैंड गए और दुर्भाग्य से उन्नीसवीं शताब्दी के शुरुआती वर्षों में ही ब्रिस्टल में उनकी मृत्यु हो गई। फिर सन सत्तावन, अठारह सौ सत्तावन में महान क्रांति हुई। उस समय जो जातीयतावाद समाज में थी, उसके प्रति भी लोगों के मन में बहुत विद्रोह पैदा हो गया। जो धर्म के नाम पे हिंदू धर्म से, हिंदू धर्म की जो कट्टरता थी, जातीयता, जातीय से, जातीयता से जो संबंधित समाज में छुआछूत या ऊंच नीच का जो अमीर, ऊंच नीच का जो वो भाव था, उसके प्रति भी लोगों के मन में बहुत बुरी भावना थी। हिंदू और मुसलमान सभी भारतीयों ने इस विद्रोह को बढ़ावा, बढ़, इसमें बढ़ चढ़ कर कुछ दिनों के बाद लोग जो है अंग्रेजी शासन का विरोध करने लगे। जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, उसमें सबसे पहले मेरठ में भारतीय सेना ने अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत किया और विद्रोह की शुरुआत तो गुप्त तरीके से हुई, लेकिन कुछ योजनाओं में, कुछ शुरुआती दौर में उनके जो है योजना बिगड़ गई, जिसके कारण जो है वह उनका जो विद्रोह था वो मात्र सैनिक विद्रोह के रूप में ही बनकर रह गया। अब हिंदू और मुसलमानों ने सुधारवादी आंदोलनों में बढ़ चढ़कर भाग लिया। जैसे कि हिंदू और मुसलमानों के बीच कई सामाजिक कुरीतियाँ फैली हुई थीं। इस समय सामाजिक सुधारकों ने, जो समाज सुधारक इस समय हुए, उन्होंने, जिसमें से राजा राम मोहन राय का भी नाम और दयानंद सरस्वती, ये दोनों का नाम बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। और इन्होंने क्या किया, हिंदू धर्म में कुछ सुधारवादी आंदोलन चलाया। राजा राम मोहन राय ने हिंदू में हिंदू ब्रह्म समाज की स्थापना की और उन्नीसवीं शताब्दी में।
उन्होंने शताब्दी में दयानंद सरस्वती ने महत्वपूर्ण सुधार आंदोलन की शुरुआत की। यह आर्य समाजियों का आंदोलन था। इसका नारा था, वेदों की ओर चलो। आर्य समाज में वेदों की एक विशेष, वेदों की एक विशेष ढंग से व्याख्या की गई। इसका प्रसार मुख्य रूप से पंजाब और संयुक्त प्रदेश में के हिंदू वर्ग में हुआ। उन्होंने हिंदू धर्म और दर्शन के विविध पक्षों को आपस में जोड़कर जनता के सामने रखा। वे सांप्रदायिकता के विरोधी थे और उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि सभी धर्म सत्य की ओर जाते हैं। अब हम पाठ्य पुस्तक का अंश पढ़ेंगे और उसके बाद उसके अर्थ को जानेंगे। यहाँ हिंदुओं और मुसलमानों में जो सुधारवादी आंदोलन हुए, उन वे जो है तकनीकी परिवर्तनों और उनके परिणामों के द्वारा भारत में पश्चिम की वास्तविक भारत से पश्चिम की वास्तविक टकराहट उन्नीसवीं शताब्दी में हुई थी। जो यहाँ पे तकनीकी परिवर्तन हुए, उसका परिणाम यह हुआ कि भारत में, भारत से पश्चिम की टकराहट हो, हो गई, शुरू हो गई। उन्नीसवीं शताब्दी में भारत से और पश्चिम, भारत और पश्चिम से एक वास्तविक रूप से टकराहट शुरू हो गई। विचारों के क्षेत्र में परिवर्तन हुआ। जो तकनीकी परिवर्तन हुए उससे विचारों के क्षेत्र में भी परिवर्तन आया और पहली प्रतिक्रिया अल्पसंख्यक अंग्रेजी पढ़े लिखे जो वर्ग थे उनके उन्हीं तक सीमित थी। जो पहली प्रतिक्रिया थी वह अल्पसंख्यक यानी उस समय जो अंग्रेज़ी पढ़े लिखे वाले लोग थे, पढ़ अंग्रेज़ी पढ़ने वाले लोग थे, उनकी संख्या अत्यंत कम थी, इसीलिए उनको अल्पसंख्यक कहा गया है। कह रहे उनकी संख्या अत्यंत सीमित थी और उनमें लगभग हर पश्चिमी चीज़ के प्रति प्रशंसा का भाव था। और ये जो अंग्रेज़ी जानने वाले लोग थे वे हर पश्चिमी चीज़ को पसंद करते थे, हर पश्चिमी चीज़ के प्रति उनके मन में प्रशंसा का भाव था। हिंदू धर्म के कुछ राजनीतिक, कुछ सामाजिक रीति रिवाजों से खिन्न होकर बहुत से हिंदू ईसाई धर्म की ओर आकर्षित हुए और बंगाल के में कुछ प्रसिद्ध व्यक्तियों ने उन भी धर्म परिवर्तन कर लिया। खिन्न, खिन्न का मतलब होता है दुखी, खिन्न यानी कि दुखी।
जो लोग यहाँ हिंदू धर्म की कट्टरता से दुखी थे, बहुत पीड़ित थे, हिंदू धर्म की जो कट्टरता, जातीयवाद और ये सब ऊंच नीच की जो भावना फैली हुई थी, उससे जो लोग खिन्न थे, उन्होंने सामाजिक रीति रिवाज से वे खिन्न होने के कारण हिंदू धर्म परिवर्तन करके ईसाई धर्म लेने के लिए उन्होंने प्रयास लेने का प्रयास किया, यानी कि वे ईसाई धर्म की ओर आकर्षित हुए। बंगाल में कुछ प्रसिद्ध व्यक्तियों ने भी धर्म परिवर्तन कर लिया और बहुत से बंगाल के बहुत सारे प्रसिद्ध लोग, व्यक्ति थे जिन्होंने भी धर्म परिवर्तन किया। राजा राम मोहन राय ने हिंदू ब्रह्म समाज की स्थापना की। समाज सुधारवादी आधार पर इन्होंने ये स्थापना की। इस आ, मतलब कि जो उन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की, ये एक समाज सुधारवादी नीति के आधार पर की थी। उनके बाद केशव चंद्र ने उसे लगभग ईसाई रूप दे दिया। उनके बाद जो केशव चंद्र थे उन्होंने उसे एकदम ईसाई रूप दे दिया। बंगाल के उभरते हुए मध्य वर्ग पर ब्रह्म समाज का प्रभाव पड़ा, लेकिन धार्मिक आस्था के रूप में वह बहुत कम लोगों तक सीमित थी। यहाँ ये बता रहे हैं कि जो बंगाल के उभरते हुए मध्य वर्ग थे उनके ऊपर ब्रह्म समाज का बहुत ही बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा, परंतु धार्मिक आस्था के रूप में धार्मिक जो विश्वास था उस पर उसके रूप में कोई खास माने उसमें उतने लोग नहीं सम्मिलित हुए, उसमें कम ही लोग तक ही ये सीमित था। कुछ जो उभरते हुए मध्य वर्ग थे उन्होंने ब्रह्म समाज के का समर्थन किया, परंतु जो धार्मिक आस्था के रूप में जो कुछ लोग थे उन लोगों का इधर ध्यान उतना नहीं गया, उनकी संख्या अत्यंत सीमित थी। भारत में अन्य स्थानों पर भी ऐसी ही प्रवृत्तियाँ काम कर रही थी और हिंदू धर्म के कठोर सामाजिक ढांचे के विरुद्ध असंतोष उभर रहा था। अरे भारत के अन्य क्षेत्रों में भी यही धारणा चल रही थी, ये धा, इसी धारणा वाले, यही धारणा वाले लोग थे विशेषकर से, विशेषकर और हिंदू धर्म के कठोर सामाजिक ढांचे के विरुद्ध जो हिंदू धर्म का कठोर सामाजिक ढांचा ढांचा था, उस ढांचा, उस ढांचे के विरुद्ध लोगों के मन में एक असंतोष उभर रहा था, यानी असंतोष की शुरुआत हो रही थी, असंतोष जन्म ले रहा था। उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक अत्यंत महत्वपूर्ण सुधार आंदोलन की शुरुआत की। यहाँ ये बता रहे हैं कि स्वामी दयानंद ने यहाँ जो उन्नीसवीं शताब्दी का उत्तरार्ध उत्तरार्ध माने बाद के पचास साल, उत्तरार्ध और पूर्वार्ध एक सदी को दो सौ साल को दो भागों में बांटते हैं, पूर्वार्ध और उत्तरार्ध। तो पूर्वार्ध एक से पचास साल तक होता है और इक्यावन से सौ साल तक का समय उत्तरार्ध माना जाता है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि उत्तर उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक अत्यंत महत्वपूर्ण सुधार आंदोलन की शुरुआत की। उन्नीसवीं शताब्दी के जो उत्तर का उत्तरार्ध का जो समय था, उसमें स्वामी दयानंद सरस्वती ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण उदार सुधारवादी आंदोलन शुरू की, किया। लेकिन उसकी जड़ पंजाब में, पंजाब के हिंदुओं में जमी। उन्होंने शुरू किया जो आंदोलन, उसकी जड़ जो है पंजाब में रही। यह आर्य समाज का आंदोलन था और नारा था वेदों की ओर लौटो। ये जो आंदोलन था वो आर्य समाज का आंदोलन था और इसका इसका नारा क्या था? वेदों की ओर लौटो। इस नारे का वास्तविक अर्थ था वेदों के समय से आर्य धर्म में होने वाले विकास का निषेध। वेदों के इस धर्म का मुख्य रूप से नारा ये था कि वेदों उसके वेदों की ओर लौटो। और इस नारे का वास्तविक अर्थ क्या था? वेदों के समय से आर्य धर्म में होने वाले जो विकास है उनका निषेध करना। निषेध यानी कि मनाही, निषेध यानी कि मनाही करना, ठीक है, मना करना, निषेध यानी मनाही, ठीक है। तो वेदों के समय से जो आ, उसमें आर्य धर्म में जो आर्य धर्म में होने वाले जो विकास थे उसका निषेध करना इसका मुख्य वास्तविक अर्थ था। अब यह बात महत्वपूर्ण है कि इसका प्रसार मुख्य रूप से पंजाब और संयुक्त प्रदेश में हिंदू मध्य वर्ग में हुआ। ये महत्वपूर्ण, ये बात महत्वपूर्ण है, ध्यान देने योग्य बात है कि जो संयुक्त पंजाब और संयुक्त प्रदेश थे उसमें हिंदू का जो मध्य वर्ग था उसमें इसका प्रसार मुख्य रूप से हुआ। एक समय ऐसा आया जब सरकार इसे राजनीतिक दृष्टि से क्रांतिकारी आंदोलन समझती थी और एक समय धीरे धीरे ऐसा आ गया कि सरकार इसे एक वो राजनीतिक दृष्टि से क्रांतिकारी आंदोलन मानने लगी थी। लड़के लड़कियों में समान रूप से शिक्षा के प्रसार में, स्त्रियों की स्थिति का सुधार करने में और दलित जातियों के स्तर को ऊँचा उठाने में इसने बहुत अच्छा काम किया। ये जो उन्होंने संस्था खोली थी, ये जो मतलब आर्य समाज की स्थापना उन्होंने की थी, इस समाज के द्वारा लड़की लड़कों को बराबर रूप से, समान रूप से शिक्षा का अधिकार दिलाने में, उनके शिक्षा में प्रसार करने में, इसके पश्चात स्त्रियों की जो दशा है उसको सुधारने में, दलित दलित मतलब जो नीची जाति है, उन जातियों के स्तर को ऊँचा उठाने में की दिशा में इस समाज ने बहुत अच्छा काम किया। इनका बहुत ही योगदान माना जाता है। लगभग स्वामी दयानंद के ही समय में बंगाल में एक दूसरे ढंग का व्यक्तित्व सामने आया। यहाँ ये बता रहे हैं कि लगभग इसी समय स्वामी दयानंद के समय ही बंगाल में एक दूसरा व्यक्तित्व उभर कर सामने आया और नए पढ़े लिखे वर्ग के उस, के बहुत लोगों का उस पर लोगों पर उसका प्रभाव पड़ा। और जो व्यक्तित्व सामने आया था इस समय, उसमें उसका प्रभाव जो नए नए नव शिक्षित लोग थे, जो नया नया नई नई शिक्षा ग्रहण किए थे, ऐसे पढ़े लिखे वर्गों पर उसका प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ा। वे श्री रामकृष्ण परमहंस थे। और ये जो व्यक्तित्व जिनके बारे में कहा जा रहा है, ये व्यक्तित्व था श्री रामकृष्ण परमहंस जी का। वे सीधे साधे विद्वान नहीं, पर धर्म प्राण व्यक्ति थे। कह रहे हैं कि उनका व्यक्तित्व था, वे बहुत सीधे साधे इंसान थे, कोई बहुत ज़्यादा विद्वान नहीं थे। माने शिक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा शिक्षित नहीं थे, परंतु धर्म प्राण थे। धर्म प्राण माने धर्म मानने वाले, धर्म प्राण धार्मिक, धर्म प्राण यानी कि धार्मिक, धर्म प्राण व्यक्ति थे यानी कि धार्मिक व्यक्ति थे, धर्म पर ज़्यादा विश्वास करने वाले व्यक्ति थे। वे मुख्य ये बता रहे हैं कि लेकिन समाज सुधार में उनका, उनकी कोई विशेष रुचि नहीं थी। समाज सुधार के की तरफ उनकी कोई विशेष रुचि नहीं थी। वे सीधे साधे, वे सीधे चैतन्य और भारत के अन्य संतों की परंपरा में आते हैं। वे अत्यंत सीधे साधे व्यक्तित्व के व्यक्ति थे और चैतन्य आदि जो संत थे उन्हीं की परंपरा में वे आते हैं। वे मुख्यतः धार्मिक थे पर साथ ही बहुत उदार थे। वे ऐसे हृदय से बड़े उदार व्यक्ति थे और एक धार्मिक व्यक्ति तो थे ही, साथ ही वह हृदय से बड़े ही उदार थे। आत्म साक्षात्कार आत्म साक्षात्कार की खोज के में वे मुसलमान और ईसाई तत्वज्ञानियों तक से मिले। आत्म साक्षात्कार माने आत्मा का आप अपने अपनी आत्मा के बारे में जानना। आत्म साक्षात्कार अपनी आत्मा के बारे में जानना कि इस इस खोज में, इस जिज्ञासा में वे मुसलमान, ईसाई सभी जो तत्वज्ञानी हैं, जो इस इस दिशा में जानकार लोग हैं, उनसे ये इन्होंने भेंट की, इससे मिले और अपने कौतूहल को शांत करने की चेष्टा की। उसमें से कुछ लोग बहुत, कुछ लोग कुछ समय श्री कृष्ण, श्री रामकृष्ण के साथ भी रहे। और जिन लोगों से ये मिले, जिन धर्म के की जिज्ञासा, पिपासा को मिटाने के लिए, जिन अपनी जानकारी को बढ़ाने के लिए वे जिनसे मिले, वे कुछ वे लोग जो है कुछ दिन इनके साथ रहे। अब ये बता रहे हैं कि ये वे कलकत्ता के निकट दक्षिणेश्वर में बस गए और उनके असाधारण व्यक्तित्व और चरित्र की ओर धीरे धीरे लोग ध्यान, लोगों का ध्यान आकर्षित होने लगा। यहाँ पे ये बता रहे हैं कि वे धीरे धीरे जो है वे पहले आकर के जो कलकत्ता के पास एक दक्षिणेश्वर नाम का स्थान है, वहीं पे आके बस गए और धीरे धीरे लोग इनकी तरफ़ आकर्षित होने लगे। वे ऐसे आकर्षक व्यक्तित्व के धनी थे कि लोग उस, उनकी तरफ़ खींचे खींचे चले आते थे। धार्मिक विश्वास की बुनियादी बातों पर बल देते हुए उन्होंने हिंदू धर्म और दर्शन के विविध पक्षों को आपस में जोड़ा। उन्होंने धार्मिक पक्ष को जो हमारी धर्म धर्म की जो नींव थी उस पर बल दिया और बल देते हुए उन्होंने जो हमारी बुनियादी बातें थी धर्म और दर्शन की, उसके विविध पक्षों को अलग अलग पक्षों को उन्होंने जोड़ने का प्रयास किया। उन्होंने दूसरे धर्मों को भी अपने क्षेत्र में ले लिया और केवल हिंदू ही धर्म को ही नहीं बल्कि दूसरे धर्मों को भी उन्होंने अपने साथ मिलाई, मिलाने की चेष्टा की। और फिर वे कहते हैं कि उन्होंने वे हर तरह की सांप्रदायिकता के विरोधी थे। सांप्रदायिकता, संप्रदाय और एक और ता। सांप्रदायिकता सांप्रदायिकता में संप्रदाय शब्द है संप्रदाय। संप्रदाय में जाति धर्म से संबंधित शब्द है संप्रदाय और एक और ता, सांप्रदायिकता, ठीक है। तो धर्म संबंधी मतलब धर्म की जो विविधता है उससे संबंधित है सांप्रदायिकता। तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि वे जो है हर तरह की सांप्रदायिकता के विरोधी थे। जो जाति धर्म से संबंधित जो भावना थी उन सांप्रदायिक भावनाओं से ये बिल्कुल इसको पसंद नहीं करते थे, उसके ये प्रबल विरोधी थे। उन्होंने इस बात पर बल दिया कि सभी मार्ग सत्य की ओर जाते हैं। उन्होंने अपने विचारों में ये व्यक्त किया कि सारे जो धर्म हैं, सभी धर्म का एकमात्र रास्ता है सत्य की ओर जाना, यानी कि सभी धर्म का मार्ग है सत्य की ओर ले जाने का। सारे धर्म हमें सत्य की ओर ले जाते हैं। आधुनिक जीवन के संदर्भ में उन्हें समझना कठिन है, परंतु आधुनिक जीवन के संदर्भ में यदि हम इस बात को समझना चाहें तो इस ये बात समझना अत्यंत कठिन है कि हमारे जीवन में जो है सत्य का विशेष महत्व है। सभी धर्म जो है हमें सत्य की ओर ही ले जाते हैं, इस बात को समझ पाना अत्यंत कठिन है। फिर भी वे भारत के बहुरंगी सांचे के अनुरूप थे। ऐसा माना जाता है कि उनके, उनको समझ पाना, उनके उनके विचारों को समझ पाना कठिन है, फिर भी वे भारत का जो बहुरंगी सांचा है, यानी भारत में जो विविधता है, उस विविधता के अनुरूप उनका व्यक्तित्व था। बहुत से लोग जिन्होंने उन्हें कभी नहीं देखा, उनकी जीवन कथा से प्रभावित हुए। ऐसा कहा जाता है कि जिन्होंने कभी देखा ही नहीं उन्हें, यानी रामकृष्ण परमहंस को जिन्होंने देखा तक नहीं, वे भी उनके व्यक्तित्व से उन आकर्षित हुए, माने उनके बारे में जानकर उनकी तरफ खींचे चले आए। इस वर्ग में रोम्या रोला थे जिन्होंने उनकी उसकी ओर उनके मुख्य शिष्य विवेकानंद की जीवनी लिखी। ये बता रहे हैं कि ऐसे लोगों में जिन्होंने जो पहले बता रहे हैं कि इन्होंने जिन्होंने कभी उन्हें देखा तक नहीं, वे भी उनके विचारों से आकृ विचार मतलब उनकी तरफ आकृष्ट हो गए। ऐसे लोगों में रोम्या रोला भी एक थे और उन्होंने उनकी तथा उनके शिष्य थे विवेकानंद, उनके, उनकी जीवनी लिखी, उनके जीवन के बारे में उन्होंने लिखा। विवेकानंद ने अपने गुरु भाइयों के सहयोग से रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। यहाँ ये बता रहे हैं कि रामकृष्ण परमहंस के शिष्य थे, एक मुख्य शिष्यों में एक थे विवेकानंद, और विवेकानंद जी ने अपने जो गुरु भाई थे उन गुरु भाइयों के सहयोग से, सहयोग मतलब साथ से, सहायता से, सहयोग, सहयोग यानी उनके साथ से, उनके सहा, उनकी सहायता से एक मिशन की स्थापना की जिसका नाम था रामकृष्ण मिशन, जिसमें सांप्रदायिकता नहीं थी। जो जातीय भेदभाव होता है वो यहाँ पे नहीं रहा। ये जो रामकृष्ण मिशन है इसमें सांप्रदायिकता की भावना नहीं थी, यानी हर धर्म को यहाँ पे उदार दृष्टि से मान्यता दी गई थी। विवेकानंद के पास अतीत, अतीत का आधार था और उन्हें भारत की विरासत पर गर्व था। अतीत यानी कि अतीत माने पुराना, अतीत यानी कि पुराना, और विरासत, विरासत यानी कि पीढ़ियों से मिलने वाली संपत्ति, पीढ़ियों, पीढ़ियों से मिलने वाली संपत्ति, विरासत पीढ़ियों से मिलने वाली संपत्ति, ये है विरासत, संपत्ति, ठीक है, पीढ़ियों से मिलने वाली संपत्ति। तो यहाँ ये बता रहे हैं कि जो विवेकानंद थे उनके पास अतीत का आधार था, उन्होंने अतीत को आधार के रूप में माना था, मतलब कि हमारे पास हमारा जो अतीत है वो बड़ा ही समृद्ध है, ये वे जानते थे और उसको उन्होंने आधार के रूप में माना था। और उन्हें भारत की विरासत पर गर्व था, माने भारत की कई पीढ़ियों पुरानी जो समृद्धि है उस पर वे गर्व करते थे कि भारत इतना समृद्ध सुसंस्कृत देश है, इस समृद्धि पर, भारत की समृद्धि पर उनको गर्व था। फिर भी जीवन की समस्याओं के प्रति उनका दृष्टिकोण आधुनिक था और पुराने विचारों को मान्यता देने के बावजूद उनका जो दृष्टिकोण था, उनकी जो सोच थी, वह पूरी तरह से आधुनिक थी और वे भारत के अतीत और वर्तमान के बीच एक तरह के सेतु थे। सेतु यानी जोड़ने का काम करने वाला पुल को कहते हैं सेतु। तो वे जो है एक पुल के रूप में थे, एक सेतु। सेतु का अर्थ होता है पुल, सेतु में मने पुल, मतलब कि उन्होंने अतीत और वर्तमान को जोड़ने का कार्य किया। अतीत और वर्तमान के बीच वे सेतु के तरह, सेतु की तरह थे, यानी कि उनको अतीत और वर्तमान को पुराना और नया, इन दोनों को उन्होंने जोड़ने का कार्य किया। वे बंगला और अंग्रेज़ी के ओजस्वी वक्ता थे। वक्ता मने वक्ता यानी कि बोलने वाले, वक्ता यानी कि बोलने वाले। उनके पास वाणी की समृद्धि थी, वे बहुत अच्छा बोलते थे। तो ये कह रहे हैं कि और केवल बंगला केवल बंगला ही नहीं, वे अंग्रेज़ी के भी एक अच्छे वक्ता थे। अंग्रेज़ी भाषा का भी उनको एक, उनके पास एक अंग्रेज़ी के भी प्रकांड विद्वान थे और बंगला गद्य और ललित कविता भी लिखते थे। इसके साथ साथ वे बंगला गद्य और ललित कविता के का लेखन भी करते थे, यानी कि कविताएँ भी लिखते थे और गद्य भी लिखते थे। वे सुंदर व्यक्तित्व के धनी थे, रोबीले, शालीन और गरिमावान। उनका व्यक्तित्व भी बड़ा ही आकर्षक था कि वे देखने में भी सुंदर थे और साथ साथ रोबीला उनका चेहरा था, हाँ, और साथ साथ शालीन भी थे, स्वभाव से अत्यंत शालीन थे और साथ साथ गरिमा, गरिमावान व्यक्ति थे। उन्हें अपने अपने और अपने मिशन पर भरोसा था। आ, वे जो है अपने ऊपर और अपने मिशन पर भरोसा करते थे। वे एक आकर्षक व्यक्तित्व वाले थे, आकर्षक व्यक्तित्व के धनी थे, देखने में सुंदर थे और साथ साथ उनका जो चेहरा था वो अत्यंत रोबीला था, स्वभाव अत्यंत शालीन था, सदा मतलब सुशील स्वभाव के थे, साथ साथ गरिमावान व्यक्तित्व था। साथ में उनको अपने ऊपर और अपने मिशन के ऊपर बहुत भरोसा था। इस उनमें भारत को आगे बढ़ाने की गहरी लगन थी।
उनके मन में भारत को आगे बढ़ाने की एक गहरी लगन थी। वे चाहते थे कि भारत का विकास हो, भारत आगे बढ़े, भारत भी सभी के साथ आगे बढ़ के आगे आए, सामने आए। उनको ऐसा लगता था कि भारत में जो सामाजिक व्यवस्था है वो बहुत पिछड़ी हुई है, उस सोच को वो बदलना चाहते थे। तो इस तरह से वे भारत को आगे लाने का बहुत उन्होंने प्रयास किया। उदास और पतित हिंदू मानस के लिए वे संजीवनी की तरह थे। जो हमारे धर्म की कट्टरता थी, उससे जो लोगों के मन में उदासी छा गई थी, उन लोगों के लिए वे संजीवनी की तरह थे, यानी कि उनके अंदर एक नया प्राण फूंकने की उन्होंने, उनके अंदर क्षमता थी, उन्होंने एक नए, उनको पुनर्जीवित करने का उन्होंने प्रयास किया। धन्यवाद। शेष अगली कक्षा में पढ़ेंगे।